सेकिंड क्लास कैसे हैं आप बच्चों आज में आपको जीके पढ़ाऊंगी सभी बच्चे जीके की बुक ओपन कीजिए पहला चप्टर आपने पढ़ा I can eat it अब आपका दूसरा लेसन स्टार्ट होता है Find My Baby Help Mommy and Daddy, Animals Find Your Baby Who Are Playing, Hide and Sick Write Your Name कि Mommy और Daddy जानवरों को अपने बच्चों को ढूणने में मदद करो जो क्या है चिपकर खेल रहे हैं और उनके नाम बताना है आपने सबसे पहले आपको कौन सा एनिमल दिख रहा है Cat Cat बोल रहा है My Baby is a Kitten आपको यहां पर किटन दिख रही है कहीं पर नहीं दिख रही हैं तो आप क्या करेंगे दूसरे वाले पेज में चलेंगे चलें यहां पे आपकी कहां पे है किटन यहां पे अब हम फिर सुरू वाले पेज में चलते हैं यह किसकी पिक्चर है? काव, my baby is a calf कौन बोल रहा है? काव बोल रहा है यानि कि गाई बोल रहा है कहां पे गाई की बेबी यह है सेम, नीचे किसकी पिक्चर है? सेम, my baby is a lamb अब सिप बोल रहा है कि मेरी बेबी कहां पे है यहां पे, होके हो गया यह वाला, अब हम दूसरे पेज में चलते हैं फिर अब आपको यहां पे बोल रहा है my baby is a fall कौन बोल रहा है? horse यानि कि घोड़ा बोल रहा है my baby is a fall आपको दिख रहा है घोड़ा का बच्चा? यहां पे है फिर my baby is a puppy डॉगी बोल रहा है कि मेरा बच्चा क्या है? पपी है, कहीं पे दिख रहा है आपको पपी? यहां पे है नीचे पे देखो लगा रहे हो ना सब? नाम लिख रहे हो? चलो अब नेक्स है लास्ट वाला my baby is a kid किसकी पिक्चर है? आपको यहां पे दिख रही? गोड़ की है ना? तो हम क्या करेंगे? यहां पे तो दिख नहीं रहा है उसका बेबी अब हम क्या करेंगे? सुरू वाले पेज में चलेंगे यहां पे आपको दिख रहा है? गोड़ की बच्चा दिख रहा है? कहां पे दिख रहा? यह रहा कर लिया अब बच्चो, आपने यह वाला काम अपनी कापी में करना है कैसे करना है? मैं बताती हूँ आपको चलिए यह मैंने आपको लिख के दे रख find my baby सबसे पहले आपका cat cat का baby kitten cow का golf sheep का lamb horse का fall dog का puppy goat का kid यह आपने अपनी copy में करना है और day लिखना है class work लिखना है और day डालनी है और writing एक दम साफ साफ लिखी होनी चाहिए आप अपना काम करिए